सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज इनकी कुंडली लेकर के आया हूं। इनका नाम है पुष्कल मिश्रा और ये हैं सासाराम बिहार से, मेरे ही यहां से, मेरे से थोड़े दूर। अब जरा समझिएगा, इनका डेट ऑफ बर्थ है बाईस अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे सुबह छह बज के पांच मिनट और इस आधार पर इनकी कुंडली सिंह लग्न की बनती है और सिंह लग्न की कुंडली और लग्न में ही सूर्य। अब जरा ध्यान से समझिएगा इस बात को, सूर्य लग्न में और बुध भी और शुक्र भी, एक बड़ी गंभीर बात है, पर यह मैंने कई बार कुंडलियों में देखा है। बताऊं क्या? बताता हूं। सूर्य, बुध और शुक्र बैठना तो एक ही साथ चाहते हैं, लेकिन जब बैठ जाते हैं तो मथ देते हैं। कैसे? मन से भी, बुद्धि से भी और सुख से भी, हम्म, तीनों, क्योंकि तीनों के कारक। और दरअसल गौर करिए तो ये शनि इनको बैठ करके यहां देख रहे हैं, तो शनि ने इन तीनों को प्रभावित किया, क्योंकि सिंह लग्न की कुंडली के लिए मारक होते हैं ये, बहुत अच्छे नहीं होते, और वो बैठे भी यहीं हैं मजबूत होकर के। अब उस पे rahu की दृष्टि, तो व्यक्ति का जो आईना है वो प्रभावित होगा और व्यक्ति का व्यक्तित्व भी प्रभावित होगा। क्यों? क्योंकि सिंह लग्न की कुंडली के लिए गुरु जो होते हैं वो पंचम भाव, बुद्धि, निर्णय लेने की क्षमता, क्रिएटिविटी, उस पे शनि की दसवीं दृष्टि घूम करके पड़ रही है, तो गुरु को भी उसने प्रभावित किया। पंचम भाव को भी तो देख रहे हैं, पंचम भाव के अधिपति को देखे और rahu उससे प्रभावित, तो शनि पे rahu की दृष्टि, व्यक्ति मेहनती बहुत है और ये सिंह है, सिंह राजा होता है, उसके साथ राजकुमार, और ये, ये इनकी राशि, राशि चंद्रमा मिथुन की राशि में बैठा, तो उसके अंदर राजकुमार की सी इच्छा भी है, क्योंकि मिथुन है वो, मैथुन प्रिय, वस्तुओं का भोगी और ऐश्वर्य को, हालांकि व्यक्ति की इच्छाएं जो होती है वो कभी-कभी कमोबेश होती हैं, पूरी नहीं हो या कमजोरी हो या कमजोरी का अभाव हो, पर लग्न में सूर्य अगर बैठा हो और उस पर किसी भी शुभ ग्रह का प्रभाव नहीं, तो कमजोरी तो होगी। शुभ ग्रह बैठे हैं बुध और शुक्र, लेकिन सिंह लग्न की कुंडली के लिए शुक्र जो होते हैं वो दशम स्थान, व्यक्ति तुरंत ही अपने पैरों पर खड़ा होना चाहता है और जितना ही ये जल्दबाजी करेगा उतना ही ज्यादा विलंब भी होता है। ऐसी बात भी है। क्यों ऐसा? क्योंकि इच्छा पूर्ति के भाव पे rahu की दृष्टि है नवी, यहां चंद्रमा को वो प्रभावित कर रहे हैं। जब कभी भी व्यक्ति की कुंडली में शनि, मंगल, rahu, ketu और चंद्रमा की दशा चलेगी तो निसंदेह व्यक्ति के मन को इतना ज्यादा परेशान करेगा कि व्यक्ति बिहेवियर उसका एकदम टोटल बदल जाता है, ड्रामेटिक बदल जाता है, मतलब वो टोटल जो है वो बिल्कुल उलट जाता है। व्यक्तित्व विशाल है लेकिन वाणी कठोर। ऐसा इसलिए क्योंकि मंगल इनकी कुंडली में लग्न में भी यहीं बैठे हैं और नवमांस कुंडली में भी यहीं बैठे हैं। लग्न से ज्यादा नवमांस में अच्छे हो रहे हैं, लेकिन व्यक्ति के स्वभाव को कठोर बना रहे हैं, जिद्दी, हठी, गुस्सैल, और किसी भी parivartan में व्यक्ति जल्दी ही सूट नहीं करता।
और सामने वालों के, अब मेरे साथ एक बात है, आ, मेरे गांव से कुछ लोग आए थे मेरे यहाँ, कभी उन लोगों को कोई आवश्यकता थी मुझसे मिलने आए थे, तो मैंने कहा ये बड़ा, आ, मेरे ब-, जो निखिल जी हैं उन्होंने बात कही कि आ, ये तो बड़े अच्छे हैं। मैंने कहा हाँ, पर फिर भी लोग इन्हें गांव में इनका बड़ा मजाक उड़ाते हैं। तो उसने कहा क्यों? निखिल जी ने मुझे पूछा कि क्यों ऐसा होता है? मैंने कहा क्योंकि ये हर बार सत्य बोल देते हैं। हाँ हाँ, क्योंकि आप अगर वृंदावन में हो तो 84 कोस की यात्रा करो और दंडवत कर लो, कोई मना ही नहीं है। लेकिन वही दंडवत अगर आप अपने घर के मंदिर में और गांव के मंदिर में रोज दिन करने लगे तो गांव वाले तो गांव वाले होते हैं, और फिर तो वो समझेंगे नहीं, आपको पागल घोषित कर देंगे, पागल घोषित कर देंगे आपको। और फिर आपको कई बार, क्योंकि आप जहां पे ये काम कर रहे हो वहां के समाज और वहां के लोगों को ये बात समझ में नहीं आएगी। आप भले ही किसी के अंदर देवता देखने का और देवतुल्य समझने का प्रयास करते हो, पर हर बार सत्य नहीं बोला जाता। ये इस समाज के मांग की स्थिति है। यहां आप सत्य बोलोगे और वहां आपकी चुटिया कटी, क्योंकि आप हर बार सत्य बोलोगे तो हर बार सत्य से प्रेरित हो। मैं सत्य बोलने से मना नहीं कर रहा, मैं उस चीज का पक्षधर हूं, लेकिन सामने वाला क्या सुनना चाहता है, कभी-कभी हमें उसे यह भी सुनाना पड़ता है। आप 84 कोस की यात्रा कर लो, वहां दंडवत कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर ग्रामीण क्षेत्र का जो गांव का मंदिर है, अगर आप सुबह उठ करके अगर जा करके और 10 लोग वहां बैठे हों और वहां पे जा करके अगर परिक्रमा करोगे तो आपको लोग बोलेंगे अरे बाप ये क्या कर रहा है, क्योंकि उनके दिमाग में तो यही ढाक के तीन पात वाली बात है। तो ये स्थिति होती है। वस्तुतः व्यक्ति जो है वो किसी भी प्रकार के बदलावों को जल्दी ही अपने जीवन में स्वीकार नहीं कर पाता है, क्योंकि स्वभाव का भाव यहाँ है, ये अष्टम भाव स्वभाव है, और यहाँ का अधिपति गुरु यहाँ से अष्टमेश भी जन्म कुंडली के चतुर्थ में बैठे हैं, ये भी समस्या है। अष्टम भाव के अधिपति पे शनि की दृष्टि है, व्यक्ति के पास आयु है, क्योंकि लग्न में लग्न को शनि देख रहे हैं, आयु की संपूर्णता है, और लग्न में सूर्य भी, लग्न भी बली और शनि का प्रभाव भी, पर व्यक्ति के कमजोर होने का प्रभाव और प्रमाण भी दिखता है। वस्तुतः जन्म कुंडली में सूर्य, बुध और शुक्र जब लग्न में बैठ जाते हैं तो कई बार व्यक्ति को वो प्रेम, वो स्नेह, वो लाड, वो दुलार नहीं मिल पाता, पर व्यक्ति ने सबको दिए हैं। हाँ हाँ, क्योंकि चंद्रमा ने यहां देखा है और ये चंद्रमा का अधि-, यहां का जो अधिपति है वो केंद्र, केंद्र में बैठा है और सिंह लग्न की कुंडली में वो महत्वपूर्ण प्लेनेट होता है। ये, ये ऐसा ग्रह है जो व्यक्ति को शालीन बना सकता है, जो व्यक्ति को पागल भी बना सकता है। ये ऐसी कुंडली का निर्माण जहां व्यक्ति जो है वो संपूर्ण है और कभी भी किसी गलत से प्रेरित नहीं है, इसकी गारंटी है। क्योंकि केंद्र में किम कुर्वन्ते सर्वे ग्रह, क्या कही बात, किम कुर्वन्ते सर्वे ग्रह यस्य केंद्रे बृहस्पति। जब केंद्र में बृहस्पति है तो क्या बिगाड़ेंगे ये और क्या बिगाड़ेंगे ये, किसी के बस के बाहर की बात है। पर उस गुरु के पास बल भी तो होना चाहिए। पर वो अकेले हैं, पर वो कमजोर भी हैं, पर उनके पास किसी का बल भी नहीं है। ऊपर से शनि की दृष्टि जो इस कुंडली के लिए सबसे खराब होता है।
और अति विशिष्ट कारक भाव में बैठा है, वो बली है, मंगल बली। पापक ग्रहों का प्रभाव जब कुंडली में बढ़ेगा तो निसंदेह व्यक्ति को तो प्रभावित करेगा। और इनकी कुंडली में तो चंद्रमा के पास बल भी नहीं है। अब जरा ध्यान से समझना, यहां बैठो सामने से, ये चंद्रमा और गुरु के संबंध को देखो, षडाष्टक में बैठे हैं दोनों, यहां गुरु और यहां से सात के बाद आठ, ये कमजोरी है। और यही स्थिति यहां भी हो रही है, गुरु यहां और चंद्रमा यहां, ये ठीक नहीं है। यहां भी षडाष्टक, तो गुरु और चंद्रमा जो है वो एक्सेप्टेंस लाते हैं, आपको समझने वाला बनाते हैं। अब जिस भी व्यक्ति की कुंडली में गुरु और चंद्रमा का मेल अच्छा नहीं है, वो व्यक्ति समझदार थोड़ा कम होता है और वो आसानी से किसी भी बात को समझ नहीं पाता, अपनी ही धुन और अपनी ही रट में धुन धुनी रमाए रहता है। वो जल्दी से किसी के साथ एडजस्ट नहीं होता है और उसको आप जब समझाने भी चलोगे तो दरअसल उस समय वो भले गर्दन बार बार हिलाए, हाँ हाँ यही होगा, हाँ हाँ ऐसा ही होगा, पर वो उतार नहीं पाता है। और यही इस कुंडली की सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि गुरु अकेले बैठे वृश्चिक राशि में, ये जल रहे हैं, ये रोग की राशि है, मूलतः आठ नंबर की राशि है, वो यहां बनती है, पर वो बन गई सुख भाव में, और यहां पे गुरु की स्थिति बन गई क्योंकि अष्टमेश होकर के जन्म कुंडली के केंद्र में आ गए, तो अष्टम का अधिपति जहां बैठे और अष्टम का अधिपति जहां देखे, पर वो गुरु है, हम उस पर कुछ अच्छाइयां भी देख सकते हैं, क्योंकि वो पंचम भाव में उनकी मूल त्रिकोण राशि है, तो निसंदेह व्यक्ति के जीवन में सुख आए पर थोड़े विलंब से, कैरियर बढ़े थोड़े विलंब से। पर चंद्रमा को देखो, यहां पे इनकी कुंडली में ये चंद्रमा ग्रहण से ग्रसित है, तो जब कभी भी शनि मंगल rahu ketu की दशा बढ़ेगी तो व्यक्ति के मन को मथे परेशान करे, क्योंकि लग्न पे शनि का प्रभाव है। तो ये बातें होती हैं, पता नहीं आजकल की क्यों होती है। तो ये बात। और मंगल जन्म कुंडली के द्वितीय भाव में व्यक्ति को समझदार थोड़ा कम बना देते हैं। हाँ हाँ, स्वभाव तो गर्म है ना, स्वभाव तो गर्म है, क्योंकि लग्न में सूर्य बैठ करके और शनि से प्रभावित, पिता से झगड़े, पिता से प्रभावित भी है, पिता का आदर भी करता है, पर पिता से झगड़ता भी है। और जब क्रोध आए तो ये मंगल है द्वितीय भाव का, ये बड़ी खतरनाक स्थिति को पैदा कर देता है। और ये दरअसल बली है, यहां पे भी जन्म कुंडली में अति विशिष्ट कारक होकर के बैठे हैं, चंद्रमा एकाकी होकर के बैठा है। ध्यान से समझने की बात है, कुंडली ना बांचने की बात होती है, समझने की बात होती है। ये कैसे प्रभाव व्यक्ति के ऊपर डाल रहे हैं जरा समझिएगा। सूर्य मघा नक्षत्र में कंफ्यूजन, सारे के सारे, सूर्य शुक्र, लग्न भी मघा का बना, और बुध जो है वो पूर्वा फाल्गुनी का बना, और गुरु अनुराधा के जिसके अधिपति इससे केंद्र में बैठे हैं, इस भाव से चतुर्थस्थ एक पापक ग्रह, लेकिन इस भाव का बल बढ़ेगा क्योंकि इस भाव से एक ग्रह पापक बैठा है, इस वजह से पंचम भाव का बल बढ़ेगा, इस वजह से व्यक्ति की शिक्षा किसी न किसी तरीके से अच्छी हो जाती है। अलग बात है कि चूंकि उसकी कुंडली में गुरु का प्रभाव कमजोर है, चूंकि उसकी कुंडली में गुरु का प्रभाव कमजोर है, इस वजह से कई बार अंक कम मिल जाते हैं, जितना मेहनत करे उतना मिले नहीं। और उससे छोटी उम्र के भी बच्चे कई बार प्रोग्रेस ज्यादा कर जाते हैं और वो वहीं का वहीं लटका या बैठा रह जाता है। प्रभाव की कमजोरी क्यों?
क्यों? क्योंकि गुरु रोग की राशि में बैठे हैं, वृश्चिक राशि है। अलग बात है वो mangal की राशि में बैठे हैं, mangal उनका मित्र होता है, पर ये mangal माता का सुख प्राप्त करवा रहा है, माता से संबंध भी कमजोर नहीं है, माता आत्मीय है, पर वो कमजोरी इस वजह से क्योंकि जातक की ही कुंडली में सूर्य budh और शुक्र बैठ करके इसके व्यक्तित्व को कमजोर कर रहे हैं, और उस पर शनि का प्रभाव व्यक्ति को आ, कुछ अटपटा, कुछ गंदा, कुछ साफ, कई तरीके की प्रवृत्ति को बदलने वाला, एक सरीखा जीवन ना जीने वाला, कभी बिल्कुल नियमित हो जाए, कभी बिल्कुल अनियमित हो जाए, लगातार काम करे, पर कंसंट्रेशन इसका बहुत अच्छा है क्योंकि लग्न में budh बैठे हैं। सूर्य और budh व्यक्ति की मेमोरी पावर अच्छी है, पर टाइम पे चीजें भूलने का प्रभाव शुक्र पैदा कर सकते हैं, शनि पैदा कर सकते हैं। व्यक्ति के तार्किक क्षमता की स्थिति थोड़ी कमजोर है, पर वो बात रटने की स्थिति में आ जाता है, ये बात भी है। तो इस कुंडली को ऐसे समझे, भाग्य भाव में ketu और rahu का प्रभाव व्यक्ति को कई बार कुछ ऐसे बीमारियों के चपेट में भी लाने वाली स्थितियों में ले जाता है जहां उसको, और चंद्रमा के ऊपर rahu का प्रभाव है, चंद्रमा की नवी दृष्टि यहां, rahu की नवी दृष्टि चंद्रमा पे, इस वजह से व्यक्ति के मन मस्तिष्क के प्रभावों को कमजोर करने की स्थिति बनती है। और budh जो बैठे हैं वो दरअसल शुक्र के नक्षत्र में बैठे हैं, जो इस कुंडली के लिए वस्तुतः पराक्रमेश होते हैं, जहां rahu खुद बैठा हुआ है यहां, और दशम स्थान के अधिपति व्यक्ति पैसे कमाना, मैंने वो बात कही, मैंने वो बात कही थी ना, जल्दी पैसे कमाना चाहता है, पर जितनी जल्दबाजी वो कर रहा है उतनी ही उसकी स्थितियां बिगड़ती जा रही हैं। शांत, शांत और शांत ही रहना जरूरी है, क्योंकि ये दशा शनि की चल रही है और ये अभी मथेगा। ये दशा शनि की चल रही है और ये मथेगा। ये शनि rahu से प्रभावित है, सूर्य, और इस पे तो mangal को भी देखो, mangal की सातवीं यहां, आठवीं यहां, तो धर्म भी व्यक्ति का अभी जागृत है। शनि की दशा में व्यक्ति एकाकी होता है, धार्मिक हो जाए, खूब धर्म की बात करे, तो ये बातें हो रही हैं ketu की दशा में। और ये दशा 2022 के मार्च के बाद अगर इनकी कुंडली में नौकरी के बारे में पूछते हैं तो नौकरी का योग है, सूर्य से प्रभावित है शनि, नौकरी का ग्रुप सी तक की नौकरियां और केंद्र सरकार की नौकरी आसानी से मिल सकती है। व्यक्ति की कुंडली में उसकी स्थिति है, इस पे विश्वास की आवश्यकता है। इसके माता पिता को देना ही होगा वक्त, क्योंकि जन्म कुंडली में अभी वक्त है, अभी मूलतया दशम स्थान एक्टिव नहीं है, तो दशम स्थान का अधिपति शुक्र जो है वो जन्म कुंडली में अस्त है। अब हम इस पे भरोसा कर सकते हैं कि शायद अस्त ग्रह कभी-कभी परिणाम दे दे, पर वो संपूर्ण नहीं है। सूर्य budh शुक्र एक साथ बैठे, नवमांश कुंडली में वो स्वग्रही हो रहा है, और नवमांश कुंडली में चर्चा करिए तो केंद्र में तीन घर खाली, एक घर यहां खाली बैठा, पर वो तुला का है, और जिस पे गौर करिए तो किसी भी उसके जस्ट आगे rahu और budh बैठे हैं, इस भाव को भी कमजोर कर रहे हैं। विवाह मिलाकर के ही हो और जल्दबाजी ना करें। अभी भी विवाह के रिश्ते आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ है शनि की दशा चलती है तो विवाह होती है जब सप्तमेश की दशा चल रही हो, तो वो rahu से केंद्र में है और लग्न से भी केंद्र में है। ऐसी स्थिति में कि गुरु और चंद्रमा का प्रभाव व्यक्ति को कई बार एक्सेप्टेंस की कमजोरी, और व्यक्ति के प्रभावों को चिरंतन रूप से हमेशा ही बदलने वाला और अप्रामाणिक बना देता है। व्यक्ति के बातों का प्रभाव कमजोर हो, व्यक्ति का स्वभाव ऐसा हो कि जिससे कोई भी प्रभावित ना हो और उसे प्रायः बचपना करने पे मजबूर ये mangal करते हैं। दूसरों के कारण व्यक्ति कई बार फंस सकता है। दूसरों के बीच में आ, कभी भी बैलेंस बनाने का काम ना करें, उसको अपना काम करने दें, आप अपना काम करें। किसी दूसरों के चक्कर में पड़ करके अपने खुद का नुकसान व्यक्ति कर सकता है, ऋण में फंस सकता है और दो लोगों के बीच में कई बार इसको त्याज्य कर दिया जाता है, हर तरीके से छोड़ दिया जाता है, जाओ तेरे लिए कोई नहीं है और तू किसी के लिए नहीं है। पर यह स्थिति बड़ी गंभीर है कि जन्म कुंडली में गुरु का प्रभाव अगर दशम स्थान पर पड़ रहा है तो निसंदेह देर सबेर व्यक्ति को नौकरी तो मिल ही जाएगी, क्योंकि लग्न में सूर्य और शनि का प्रभाव है। बस इतनी सी बात। बजरंगबली की पूजा, किसी मंदिर का दर्शन, सूर्य की आराधना और हनुमान चालीसा का पाठ। बहुत बहुत नमस्कार।